नमस्कार फ्रेंड, मैं मृत्युंजय कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने official teacher dear Mrityunjay sir में। हम लोग मैथ का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ रहे हैं, आयु पर आधारित प्रश्नों कर रहे हैं। हम लोग पिछले पार्ट में बेसिक से मोटे क्वेश्चनों किया था, आज हम लोग हाई लेवल क्वेश्चनों करने वाले जो प्रीवियस कई एग्जाम में पूछा जाता है। तो अगर आप मेरे पहले पार्ट को नहीं देखें तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उस पर जाकर आप देख सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो का स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आज का पहला क्वेश्चन है मेरा कि ए और बी की आयु का अनुपात दिया हुआ तीन अनुपात दो है। अगर सी की वर्तमान आयु दिया हुआ है, सी का इसे वर्तमान आयु दिया हुआ है एक सौ सत्रह वर्ष है, और ए की वर्तमान आयु क्या है, सी की वर्तमान आयु क्या है, चार बटा तेरह है। ठीक है, कितने समय यानी कितने साल बाद ए और बी की आयु क्या हो जाएगा, पंद्रह रेशियो ग्यारह हो जाएगा। फ्रेंड्स देखते हैं इस क्वेश्चन को हम लोग किस प्रकार से सोल्व करने वाले हैं। देखते हैं, करा है कि ए और बी का, ए और बी के आयु का अनुपात दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात दो दिया हुआ है। ठीक है, इसका रेशियो दिया तीन अनुपात दो, और कह रहा सी का जो दिया हुआ है, सी का दिया हुआ आयु दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, एक सौ सत्रह। ठीक है, एक सौ सत्रह वर्ष दिया हुआ है। और कह रहा है कि ए की जो आयु है, वर्तमान आयु है, सी के कहता है कि चार बटा तेरह है। अगर ए के बात किया जाए इसके आयु का, तो एक सौ सत्रह क्या है, इसका चार बटा तीन है, और इसको काट दिया जाए तो नौ मरतबे कितना हो गया, नौ चौका छत्तीस, यानी कि ए के आयु कितना होगा, छत्तीस वर्ष का होगा। अब क्वेश्चन में आगे देखते हैं, कह रहा कितने साल बाद, पिछले कई हम क्वेश्चन हम लोग किए हैं उसमें हर एक में दिया हुआ रहता था कि यहाँ से दस साल बाद, पाँच साल बाद इसका रेशियो इतना हो जाता है, लेकिन इस बार हमें इसे आयु नहीं दिया हुआ है और वही पूछ रहा है कितने वर्ष के बाद क्या हो जाएगा, पंद्रह रेशियो ग्यारह हो जाएगा। अब हम बात करें कि यहाँ से यहाँ से ए को यहाँ आने में और यहाँ से बी से यहाँ आने में क्या होता है कि दोनों का जो समय लगता है वो समान लगता है। लेकिन यहाँ देखते हैं कि जो यहाँ से यहाँ तक यानी कि पंद्रह से तीन के जो बीच का गैप है, कितना का गैप है, बारह का गैप है, और यहाँ से यहाँ तक इसका कितना गैप है, ये गैप मेरा नौ का गैप है। ये दोनों गैप क्या है, समान होना चाहिए था, लेकिन ये दोनों गैप क्या है, अंतर है। ठीक है, समान इसलिए होना चाहिए था कि यहाँ से यहाँ तक आने में दोनों जो है समान समय बिताता है, तो ये भी जो गैप भी होना चाहिए था समान होना चाहिए था। ठीक है, देखते हैं ये दोनों का जो अंतर है उसको हम लोग क्या करते हैं, पहले बराबर करते हैं। देखते हैं किस प्रकार से करने वाले हैं हम लोग।
तो ये जो गैप है इसको बराबर करने के लिए पहले क्या करते हैं, ऊपर वाले का दोनों का अंतर, यानी कि दोनों तीन और दो का अंतर एक हो गया, और नीचे वाले गैप कितना है, चार का अंतर है, और नीचे वाला जो अंतर आता है उसको ऊपर वाले में क्या करते हैं, गुना कर देते हैं। इसको क्या कितना से गुना करेंगे, चार से, और इसको भी गुना करेंगे किससे, चार से कर देंगे, और ऊपर वाला जो अंतर है उसको नीचे वाला से गुना कर देंगे, ठीक है। इसको इससे गुना करेंगे, इसको इससे गुना करेंगे। अब देखते हैं ये गुना करने के बाद, मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आता है जो देखते हैं। अगर चार तीन से गुना कर दिया जाए तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा, ठीक है। जो पहले वाला रेशियो है उससे हमको अब मतलब नहीं है, ठीक है। आइए दोनों से गुना करेंगे, नहीं दो और चार का गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आठ आ जाएगा, ठीक है। और पंद्रह एक से गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पंद्रह ही हो जाएगा, ठीक है। अब इससे देखते हैं गुना करते हैं ग्यारह और एक से गुना करने के बाद क्या आ जाएगा, ग्यारह। अब देखते हैं जो यहाँ से यहाँ के बीच के जो गैप होना चाहिए दोनों में क्या है, इसमें और इसमें क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। देखते हैं कि बराबर होता है कि नहीं। तो यहाँ से देखते हैं यहाँ तक के बीच के गैप देखते हैं तो क्या आता है, तीन का गैप हो गया, और यहाँ भी कितना हो गया, तीन का गैप हो गया, ठीक है, तीन का गैप दोनों में हो गया। अब देखते हैं क्वेश्चन कहता है कि ए का जो वर्तमान आयु है, ए का वर्तमान आयु कितना आ गया है, छत्तीस वर्ष, जो अभी हम निकाल लिए थे कि एक सौ सत्रह का कितना है, चार बटा तीन है, यानी कि सी का जो आयु एक सौ सत्रह है उसका एक आयु का एक आयु है जो उसका चार बटा तेरह है, ठीक है। इस प्रकार से हमें छत्तीस निकाल लिए थे उम्र, और ये जो छत्तीस है जो ए का एक्चुअल में वास्तविक उम्र है, ठीक है, यानी कि ये रेशियो वाला से कितना है, तीन गुना। तो ये यहाँ से जो यहाँ से लेके यहाँ तक जो समय बिताया वो भी इसमें और इसमें दोनों में सेम होना चाहिए। तो ये गैप तीन का ना होकर कितना का गैप होगा, इसका तीन गुना होगा, यानी कि नौ वर्ष, ठीक है, यानी नौ ईयर्स, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो समय लगेगा कितना समय लगेगा, नौ सालों का समय लगेगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, बने रहे मेरे चैनल पर, देखते हैं अगले क्वेश्चन कैसा होगा। आइए फ्रेंड देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसको हम देखते हैं सिस्टमेटिक वे में कैसे सोल्व करते हैं। क्वेश्चन मेरा है कि अंकुर और उसकी बहन की वर्तमान आयु दिया हुआ है। अंकुर है कोई लड़का है, ठीक है, और उसकी बहन है यानी सिस्टर है, उसका वर्तमान आयु कितना दिया हुआ है, रेशियो में चार अनुपात तीन दिया हुआ है, ठीक है। अब कह रहा है कि छः साल बाद, छः साल बाद अंकुर की बहन और उसके भाई का आयु दिया हुआ है तीन अनुपात दो दिया हुआ है। अंकुर है इसकी बहन, ठीक है, और कोई भाई होगा उसका रहा छः साल बाद, तो छः साल बाद बात किया जाए तो उसका जो अनुपात कितना हो जाता है, तीन अनुपात दो हो जाता है। कितना साल बाद, छः साल बाद, ठीक है।
अब हम बात करें क्वेश्चन आगे की ओर तक, उसके भाई के वर्तमान आयु दिया हुआ कितना, बत्तीस साल। अंकुर है, उसका जो भाई है उसका कितना दिया हुआ है, कोई ब्रदर है उसका भाई, उसका भाई है उसका दिया हुआ है वर्तमान आयु कितना दिया हुआ है, बत्तीस साल का है, ठीक है। अब क्वेश्चन है कि तीन साल बाद अंकुर की आयु ज्ञात करना है, यानी कि अगर हम अंकुर का प्रेजेंट एज निकाल लें और उसमें तीन साल का अगर जोड़ देंगे तो हमें उसका आयु निकल जाएगा। क्वेश्चन यही निकालना है। अब देखते हैं किस प्रकार से करते हैं। प्रेजेंट एज दिया हुआ है उसका भाई का बत्तीस, अब छः साल बाद कितना हो जाएगा इसका भाई का उम्र हो जाएगा अड़तीस साल का, ठीक है। बत्तीस और छः अड़तीस साल का हो जाएगा उसका भाई का उम्र, भाई का उम्र, ठीक है। ये है, ये रेशियो में दिया हुआ छः साल के बाद तो कितना गुना हो जाएगा, उन्नीस गुना। तो उसकी बहन का, अंकुर के बहन का छः साल बाद कितना हो जाएगा, इसका उम्र कितना हो जाएगा, इसका भी उन्नीस गुना हो जाएगा, यानी कि फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब बात करते हैं इसका अंकुर का बहन का प्रेजेंट एज कैसे निकलेगा, तो वो छः साल बाद है संतावन, तो इसका छः साल पहले कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, इक्यावन, ठीक है। अब करता है कि जो प्रेजेंट एज का रेशियो है चार रेशियो तीन, यानी अंकुर और उसके बहन का तीन है, जो देखते हैं ये कॉमन है, जो तीन से कितना गुना है, सत्रह गुना है, ठीक है। तो उसी प्रकार से इसका अंकुर का वर्तमान आयु कितना होगा, सत्रह गुना हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, अड़सठ वर्ष, ठीक है, अड़सठ वर्ष हो जाएगा। अब कर रहा है कि तीन साल बाद हम निकाल चुके हैं अंकुर का वर्तमान आयु अड़सठ साल, तो तीन साल बाद कितना हो जाएगा, ये अगर जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा, इकहत्तर वर्ष, ठीक है। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा कैसा होने वाला। आइए फ्रेंड देखते हैं इस क्वेश्चन का किस प्रकार से सॉल्व करने, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखते हैं ये क्वेश्चन जो पिछले क्वेश्चन से काफ़ी अलग है, देखते हैं इसको कैसे हम सॉल्व करने वाले हैं। अमित की वर्तमान आयु बबन के वर्तमान आयु से कितना है, दोगुनी है। अमित का जो आयु है, ठीक है, और बबन जिसके आयु का कहता है दुगना, यानी क्या है, अगर बबन एक है तो अमित कितना है, दो है, ठीक है, यानी कि दो अनुपात एक, ठीक है। अब क्या क्वेश्चन कर रहा है, पाँच साल बाद बबन की आयु चेतन के वर्तमान आयु की क्या है, चार गुनी है। ये जो बबन है इसका पाँच साल बाद, ठीक है, पाँच साल बाद कर रहा है कि किसका, चेतन के, अगर चेतन का वर्तमान आयु के बात किया जाए, अगर एक है इसका कह दिया जाए तो इसका कितना, चार गुना कह रहा है, चार गुना पाँच साल बाद, यानी कि चार। अगर मान लीजिए कि चेतन का वर्तमान आयु है पाँच साल, तो बबन का पाँच साल बाद कितना हो जाएगा, बीस साल, ठीक है, क्योंकि चार गुना है, ये पाँच अगर होगा तो उस, इसका कितना चार गुना यानी कि बीस साल हो जाएगा, ठीक है। अब क्या क्वेश्चन कर रहा है कि अगर चेतन ने अपना छठवां जन्मदिन सात साल पहले मनाया हो तो अमित की वर्तमान आयु ज्ञात करें। हम पहले वर्तमान आयु बी का यानी बबन का हम निकालेंगे तभी तो हमें अमित निकलेगा। तो किस प्रकार से देखते हैं, कर रहा है कि चेतन कर रहा है कि छठवां जन्मदिन यानी अगर वर्तमान ये है, ठीक है, अगर वर्तमान का बात किया जाए कि चेतन का ये वर्तमान है और सात साल पहले, ठीक है, तो सात साल अगर इसका पहले जाते हैं, सात साल पहले, ठीक है, तो केमा मनाया था, छठवां मनाया था, ठीक है, तो अभी ये केमा मनाएगा वर्तमान में केमा, यानी कि तेरहवां मनाएगा, ठीक है। वर्तमान में इसका कितना साल है, तेरह साल का। अगर बबन की बात किया जाए तो बबन क्या कहता है कि चेतन का कितना है, चार गुना है। अगर ये तेरह है चेतन का तो बबन का कितना हो जाएगा, बावन साल का हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, ये बावन साल का हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात किया जाए कि इसका बबन का वर्तमान साल कितना होगा, वर्तमान में उसको कितना वर्ष होगा, तो इसमें हम क्या करेंगे, पाँच अगर घटा देते हैं तो बबन का निकल जाएगा वर्तमान, तो कितना हो जाएगा, सैंतालीस साल का, ठीक है। यानी बबन का वर्तमान आयु कितना हो गया, सैंतालीस साल का, यानी कि रेशियो से कहा जाए बात किया तो कितना गुना, सैंतालीस गुना। उसी प्रकार इसका अमित का कितना हो जाएगा, सैंतालीस गुना, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, यानी कि चौरानवे साल का, यानी कि अमित का आयु कितना हो जाएगा, वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, चौरानवे सालों का हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब जो हम लोग जितना भी क्वेश्चन कर रहे हैं सभी क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये कई एग्जामों में ये सब सभी एग्जामों में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन। आइए फ्रेंड्स देखते हैं इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार सोल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन है पी और क्यू की वर्तमान उम्र के अनुपात दिया हुआ है कितना, तीन अनुपात चार है, ठीक है। और तेरह साल बाद कहता है क्यू है जो पी से पाँच साल बड़ा होगा।
P की वर्तमान उम्र क्या है। अगर बात करें जाए इस क्वेश्चन को तो विद इन दो से तीन सेकंड इनफ है इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। देखते हैं कि हम दो से तीन सेकंड में किस प्रकार से क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले कुछ लॉजिक जो चीज़ें हैं उसको समझते हैं। अगर बात करना किया जाए तो राम और श्याम, राम और श्याम ये दोनों क्या है, भाई है, ठीक है। अगर हम बात किया जाए कि राम है जो पाँच साल क्या है बड़ा है, किससे, श्याम से, ठीक है। राम है जो पाँच साल बड़ा है किससे, श्याम से। अगर हम बात करें कि 2021 में अगर राम का जो अभी उम्र है वो 10 साल का बाद, 10 साल का है, ठीक है। अगर बात की जाए 10 साल का है तो यह कितना का हो जाएगा, 15 साल के बाद। फिर अगर बात किया जाए 2031 का बात किया जाए या 2050 का बात किया जाए या 2080 का बात किया जाए तो राम और श्याम के बीच जो आयु का डिफरेंस है हर हमेशा पाँच साल का ही होगा, न कि दोनों का डिफरेंस में कोई पाँच साल का जो डिफरेंस है, बारह साल जो राम बड़ा है तो क्या होगा कि चार साल बड़ा छोटा हो जाएगा या पाँच साल दस साल का बड़ा हो जाएगा या सात साल का बड़ा हो जाएगा या छोटा हो जाएगा। जब भी जो डिफरेंस है दोनों भाइयों का वो पाँच साल का ही रहेगा। जो एक्चुअल में शुरू में जो डिफरेंस है आयु में वो क्या होगा, वो लास्ट तक भी वही रहने वाला है, ठीक है। उसी प्रकार से क्वेश्चन पर आते हैं तो हम देखते हैं क्वेश्चन में हम किस प्रकार से सोल्व करने वाले हैं। इस क्वेश्चन के बात किया जाए तो देखेंगे P और Q, ठीक है, P और Q, ठीक है। अब क्या जाए दोनों का जो रेशियो का अनुपात दिया हुआ कितना, तीन अनुपात चार, ठीक है। अब कह रहा है कि तेरह साल बाद, अब तेरह साल बाद का है या दो साल बाद का है या पंद्रह साल बाद का है, जो दोनों के बीच का जो आयु का डिफरेंस होगा हर हमेशा क्या होगा, पाँच साल का ही होगा, ठीक है। या तो ये बड़ा हो या ये बड़ा हो, हर हमेशा क्या होगा, हर हमेशा क्या होगा, जो आयु का डिफरेंस होगा वो एक साल में हो या दो साल में हो या चार साल में हो, जो आयु का डिफरेंस क्या होगा समान ही रहेगा, ठीक है। तो इसके आयु का डिफरेंस कितना है, अगर चार और तीन का डिफरेंस की बात किया जाए तो एक है, लेकिन एक्चुअल में डिफरेंस कितना कहा, पाँच का, ठीक है, यानी कि कितना गुना, पाँच गुना। तो P कितना हो जाएगा, तो P के वर्तमान आयु पूछा है तो कितना गुना होगा, पाँच गुना ही कितना हो गया, पंद्रह, ठीक है। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं विद इन दो या तीन सेकंड के अंदर। अगर क्वेश्चन अगर ऐसा रहे तो सीधा क्या करेंगे, डिफरेंस दिया हुआ पाँच साल गुना कर देंगे पाँच साल, इसमें सीधा आंसर ले आ पाएंगे, ठीक है। विद इन सेकेंड के अंदर क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आइए फ्रेंड देखते हैं इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सोल्व करने वाले हैं। ये क्वेश्चन जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन जैसा ही है। कह रहा क्वेश्चन है कि P और Q की वर्तमान उम्र के बीच का अनुपात दिया हुआ चार अनुपात सात है, ठीक है। वर्तमान है उम्र है P और Q का बात किया जाए, ठीक है, कितना अनुपात है, चार अनुपात सात है, ठीक है। अब कहता है सत्ताईस साल बाद, ठीक है, क्यू पी से बारह साल बड़ा है। सत्ताईस साल बाद क्यू है जो पी से कितना है, बारह साल बड़ा है। अब हम क्वेश्चन को समझते हैं कि या तो सत्ताईस साल कहे, या तो सात साल कहे, या दो साल कहे, या चार साल कहे, या पचास साल कहे, हर हमेशा क्यू पी से बारह साल बड़ा ही होगा। यानी कि दोनों के बीच के जो आयु का हर हमेशा डिफरेंस होगा वो कितने सालों का होगा, बारह सालों का होगा। अगर रेशियो का ये कहा जाए, डिफरेंस कहा जाए तो कितना होगा, तीन का, यानी कि इससे कितना गुना होगा एक्चुअली में बारह, यानी कि कितना गुना है, चार गुना। उसी प्रकार से कहा जाए तो पी का वर्तमान उम्र, तो पी का वर्तमान उम्र क्या है, ये प्रेजेंट है मेरा, ठीक है। अगर पी का वर्तमान उम्र कहा जाए तो इसका भी कितना होगा, चार गुना, यानी कि सोलह वर्ष। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को आसानी से विद इन दो से तीन सेकंड में निकाल सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आइए फ्रेंड देखते हैं इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सोल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन है मेरा कि वर्तमान में ए, बी और सी के आयु का जो योगफल दिया हुआ है तिरानवे वर्ष का है और दस वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात है चार अनुपात तीन अनुपात दो था, ठीक है। वर्तमान में ए और बी और सी के क्या निकालना है, आयु निकालना है। अगर हम बात किया जाए कि ए प्लस बी और प्लस सी, इन दोनों का जो आयु का योगफल कितना है, तिरानवे, ठीक है। अब कह रहा है कि दस साल पूर्व, अगर दस साल पूर्व हम जाते हैं, ये तीनों का योग, तीनों का आयु का बात करें तो कितना का अनुपात में है, तीन चार अनुपात तीन अनुपात दो का अनुपात में है, ठीक है। अब क्या होगा कि चार तीन सात दो नौ, अगर तीनों को जोड़ते हैं तो कितना आता है, आता है। कुछ बच्चे क्या करेंगे, दस साल पहले है ये है, ठीक है, तो दस साल पहले करेंगे तो तिरानवे में से दस घटा देंगे तो तिरासी लिख देंगे, ठीक है, और इससे निकालना स्टार्ट कर देंगे, लेकिन ये गलत है। कैसे गलत है जैसे समझते हैं। अगर हम बात किया जाए कि ए बी सी, ठीक है, अगर हम समझते हैं इस क्वेश्चन पर आने के लिए पहले इस चीज़ को समझते हैं। अगर हम बात किया जाए कि इसका जो उम्र है, मान लीजिए जाए कि इसका बीस है, ठीक है, और इसका तीस वर्ष का, ये चालीस वर्ष का। अब दस वर्ष पहले कह दिया जाए, दस वर्ष पहले, तो इसका उम्र कितना हो जाएगा, दस साल का हो जाएगा दस साल पहले, और इसका कितना हो जाएगा, बीस साल का हो जाएगा, और इसका पहले कितना का हो जाएगा, तीस साल का हो जाएगा। अब बात करते हैं आयु का योगफल का, तो, तो अगर सभी का जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, पचास बीस तीस, ठीक है, पचास और चालीस कितना हो जाएगा, नब्बे साल का, ठीक है। अगर बात की जाए ए योग का तो दस साल पहले का तो कितना हो जाएगा, दस बीस तीस और तीस कितना हो जाएगा, साठ साल का। अगर दोनों का अंतर का बात किया जाए तो ये तीस वर्षों का क्या हो जाएगा, अंतर आ जाएगा। ये ऐसा अंतर क्यों आया जो समझते हैं, ये जो यहाँ से दस साल पहले, इसमें भी दस साल, ठीक है, जो घटा, इसमें भी दस साल क्या हुआ घटा, इसमें भी दस साल घटा, यानी कि दस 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 यानी कि तीस साल का जो अंतर आया वो किसे कारण आया, यहाँ भी दस यहाँ भी दस, यानी कि तीनों को ए और बी सी और ए बी और सी तीनों में दस दस साल का हो गया, ठीक है। इसी कारण यहाँ क्या हो गया दस तीस साल का क्या हो गया अंतर हो गया। उसी प्रकार से अगर बात किया जाए कि दस साल पहले अगर इसमें भी बात किया जाए तो अगर टोटल आयु इसका है तिरानवे है, अगर इसको हम बात किया जाए कि तीनों का योग फल अगर दस साल पहले का क्या होगा तो क्या होगा, तीनों में क्या होगा दस दस साल क्या करेंगे यानी तीस साल क्या होगा इसमें माइनस करेंगे, यानी कितना हो जाएगा, अगर घटा दिया जाए इसमें तीस साल घटा देते हैं तो कितना हो जाएगा, ठीक है तिरसठ, ठीक है, यानी कि कितना हो जाएगा तिरसठ वर्ष, ठीक है। ये तिरसठ वर्ष जो आयु होगा क्या होगा, दस साल पहले का आयु होगा किसका, तीनों का आयु का योगफल होगा तिरसठ हो गया, जो ए बी और सी तीनों के आयु का योगफल हो गया दस साल पहले का, ठीक है। अब बात किया जाए दोनों का रेशियो का, तीनों का, तीनों का रेशियो का बात किया जाए जोड़ के होगा तो चार तीन सात दो नौ, यानी कि कितना गुना इसका सात गुना, ठीक है। उसी प्रकार से ए का जो आयु कितना हो जाएगा सात गुना कितना होगा अट्ठाईस, इसका भी सात गुना इक्कीस, और इसका भी, इसका भी अगर सात गुना बात किया जाए तो कितना हो जाएगा चौदह। लेकिन एक्चुअली में ये आंसर नहीं है क्योंकि आंसर मेरा पूछ रहा है ए बी और सी के वर्तमान आयु, ठीक है, आयु क्या रहा है वर्तमान आयु के बारे में, यानी कि दस साल पहले का है तो वर्तमान में क्या हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा अड़तीस साल का, दस साल जोड़ेंगे तो ये कितना का हो जाएगा इकतीस सालों का, ठीक है, ए हो गया अड़तीस, बी हो गया इकतीस, और सी का बात किया जाए तो कितना का हो जाएगा चौबीस साल का। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। यहाँ जो घटाना है दस दस तीनों में घटाना है, यानी कि तीस साल क्या होगा इसमें से हमको माइनस करना है वर्तमान वाला में से, तब हमें ये क्या होगा दस साल पूर्व दोनों का ए, तीनों का आयु का योगफल निकलेगा, ठीक है। और उसके बाद फिर इस तरीका से हम लोग सोल्व कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आइए फ्रेंड देखते हैं इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सोल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन मेरा है कि पाँच वर्ष पहले पिता पुत्र के आयु का योग दिया हुआ है साठ वर्ष, ठीक है। अब करा उनके आयु का जो अनुपात है, ठीक है, उनके वर्तमान आयु का जो अनुपात है चार अनुपात एक है, तो पिता के वर्तमान आयु क्या होगा। यानी अगर बात करें कि पिता पुत्र फादर सन, ठीक है, और ये प्रेजेंट है, ठीक है, प्रेजेंट एज का जो रेशियो दिया हुआ है चार अनुपात एक दिया हुआ है, ठीक है। अब कह रहा है कि पाँच वर्ष, ठीक है, पहले, यानी अगर बात किया जाए प्रेजेंट है इसके पाँच वर्ष पहले का बात किया जाए, पाँच वर्ष पहले यानी पूर्व भी कह सकते हैं, तो इसका फादर का और सन का दोनों का आयु का योगफल दिया हुआ कितना, साठ साल, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि अगर पाँच साल इसमें और पाँच साल इसमें, ठीक है, अगर यहाँ से अगर पाँच साल इसमें क्या घटाएं तो ये पूर्व हो गया, और इसमें से पाँच साल घटाएं तो पूर्व हो गया, ठीक है। यानी कहा जा जाए कि अगर दोनों का आयु फादर का और सन का साठ साल है, ठीक है, कितना, पाँच वर्ष पूर्व दोनों का आयु का योगफल है। अगर हम बात किया जाए कि इसमें पाँच साल जोड़ दिया जाए या इसमें पाँच साल जोड़ दिया जाए तो दोनों का क्या होगा, वर्तमान वर्तमान आ जाएगा। अगर हम बात किया जाए दोनों का आयु का योगफल दिया हुआ है पूर्व का तो साठ है, अगर वर्तमान में आया जाए तो कितना, पाँच वर्ष इसका और पाँच वर्ष इसका, यानी कि दोनों मिला के दस वर्ष क्या होगा, इसमें हमको क्या होगा, जोड़ना होगा, ठीक है। क्योंकि जो भी बढ़ेगा तो पाँच साल इसमें भी उसके पिताजी ही बढ़ेगा और पाँच साल उसके सन में भी बढ़ेगा उसका आयु, ठीक है, यानी कि दस साल, ठीक है। आप दस साल अगर जोड़ते हैं तो कितना आ गया, सत्तर, यानी कि वर्तमान में पिता और पुत्र के आयु का योगफल कितना हो गया, सत्तर साल हो गया। एक्चुअली में दोनों का जो रेशियो का जो जोड़ है कितना आता है, चार एक पाँच, यानी कितना गुना इसका हो गया है, चौदह गुना हो गया, ठीक है। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन में, पिता की वर्तमान आयु क्या होगा, तो पिता का वर्तमान आयु इसका भी कितना होगा, चौदह गुना हो जाएगा, यानी कितना हो गया, छप्पन वर्ष, ठीक है। इस प्रकार से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बहुत ही बहुमूल्य क्वेश्चनों को हम लोग कर रहे हैं जो पिछले कई एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है और ये आने वाले कई एग्जाम में पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं एक अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। तो आइए फ्रेंड देखते हैं इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन मेरा है कि एक पिता पुत्र की वर्तमान आयु का योगफल दिया हुआ है सौ वर्ष, ठीक है, हंड्रेड वर्ष दिया हुआ है। पाँच वर्ष पहले उनकी आयु का योगफल दिया हुआ दो अनुपात एक है, ठीक है, और दस वर्ष पश्चात पिता पुत्र के आयु का अनुपात होगा। हम इसमें क्या करेंगे, पहले वर्तमान को निकाल लेंगे, उसके बाद बात कर रहा है कि पाँच साल बाद, दस साल बाद कर रहा है कि दस साल बाद क्या होगा, उसका रेशियो होगा। तो देखते हैं क्वेश्चन को किस प्रकार से हम लोग सोल्व करते हैं। अगर बात किया जाए कि प्रेजेंट का, प्रेजेंट का तो इसका प्रेजेंट का दिया हुआ है, योगफल दिया हुआ है, फादर है ये, ऐसा है, ठीक है, पिता और पुत्र दोनों का आयु का योगफल कितना है, सौ वर्ष, ठीक है। अब पाँच वर्ष का रहा है पूर्व, जब जैसे ही पाँच वर्ष पूर्व कहे इसका मतलब समझना है कि फादर में भी पाँच वर्ष कम होगा, ठीक है, और उसके पुत्र में भी पाँच वर्ष कम होगा, ठीक है, आयु में तब होगा इसका पहले का पाँच वर्ष पहले का होगा, यानी कि दोनों मिला के दस वर्ष, ठीक है। यानी कि अगर प्रेजेंट कहा जाए सौ वर्ष है तो दोनों का आयु का योगफल पाँच साल पहले क्या हो जाएगा, पाँच पाँच दस साल इसे माइनस कर देंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा? नब्बे साल, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि पाँच साल पहले इसके आयु का अनुपात, ठीक है, पाँच साल पहले, ठीक है, इसका आयु का अनुपात कितना हुआ? दो अनुपात एक, यानी कि दो फादर और एक उसका पुत्र, ठीक है। अब बात किया जाए दोनों का आयु का योगफल कितना है? नब्बे, कितना? पाँच साल पहले, यानी कि दो और एक तीन, ठीक है, कितना है? नब्बे, यानी कितना गुना इससे? तीस गुना, ठीक है। उसी प्रकार से इसका पिता का आयु का कितना हो जाएगा? तीस गुना, यानी कितना हो गया? साठ साल का। अब पुत्र का बात किया जाए तो इसका भी साठ गुना, ठीक है, यानी कि साठ वर्ष, ठीक है। और सॉरी, इसका भी तीस गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? तीस वर्ष, यानी कि कितना होगा? पुत्र का तीस वर्ष और पिता का साठ वर्ष, ठीक है। अब कहता है पाँच साल बाद, ये यानी प्रेजेंट में अगर बात की जाए तो ये पाँच साल पहले का है तो प्रेजेंट का कितना हो जाएगा? पैंसठ साल का। और ये प्रेजेंट का कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा पैंतीस साल का, क्योंकि ये पाँच साल पहले का उम्र था तीस साल और ये साठ साल। अब कह रहा क्वेश्चन में दस साल पश्चात, दस साल पश्चात के मतलब दस साल बाद का कह रहा है। बाद जब कहा जाए तो इसमें क्या करेंगे? दस साल क्या करेंगे? जोड़ देंगे, ठीक है, यानी कितना हो गया? पचहत्तर साल। और इसका कितना हो गया? फोर्टी फाइव नहीं, पैंतालीस साल। अगर रेशियो की बात करें तो कितना होगा? पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है, ये पाँच हो गया, पंद्रह पचे पचहत्तर और क्या हो गया? पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है, यानी कि पाँच रेशियो तीन, ठीक है, पाँच रेशियो तीन। इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर दिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आइए फ्रेंड्स देखते हैं इस क्वेश्चन को किस प्रकार सॉल्व करना है। क्वेश्चन है कि सीता के शादी सात वर्ष पूर्व हुई थी और उसके वर्तमान आयु उसके कर रहा है, वर्तमान जो आयु है उसका रहा है कि शादी के समय के आयु का पाँच बटा चार है, यानी उसका जो वर्तमान आयु है वो कितना है? शादी के समय का क्या है? पाँच बटा चार है, ठीक है। और उसके, उसके पुत्र का जो आयु है कितना है? एक बटा सात है, ठीक है। किसका? उसका पुत्र है जो उसके वर्तमान आयु का एक बटा सात है सीता के। अब करा उसके पुत्र का आयु निकालना, ठीक है। अब क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है कि वर्तमान आयु, ठीक है, वर्तमान आयु अगर बात किया जाए, हम इस प्रकार से देखते हैं कि पाँच बटा चार, तो पाँच बटा चार है, यानी कि चार है शादी का, ठीक है, और आज का कितना है?
पाँच, ठीक है, शादी का चार, अब आज का कितना है, यानी वर्तमान आयु कितना है, इसका प्रेजेंट का एज कितना है, ये प्रेजेंट का बात कर रहे हैं, ये कितना है, पाँच है। कैसे समझते हैं, अगर मानते हैं कि शादी का ये चार है तो इसका पाँच बटा चार यानी कि कितना है, ये पाँच है जो क्या है, आज का है, ठीक है। आप इस प्रकार से आप भी देख सकते हैं कि अगर प्रेजेंट है जो क्या है, शादी का कितना है, अगर शादी का बात किया जाए तो कितना है, पाँच बटा चार है, ठीक है। यानी कि अगर चार है इसका अगर तिरछा गुना कर दिया जाए तो ये, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पाँच आ जाएगा, ठीक है, और ये शादी बटा चार यानी कि चार है जो वैल्यू किसका, शादी का, और पाँच वैल्यू हो गया प्रेजेंट का। इस प्रकार से भी समझ सकते हैं, और तो इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि अगर ओरिजिनल वैल्यू इसको बने के शादी का बढ़ते हैं कि चार है, ठीक है, और उसका पाँच बटा चार यानी कि क्या होगा, जो कट जाएगा चार चार यानी पाँच होगा किसका, आज का। और तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं, इसका पाँच बटा चार होगा यानी शादी का, तो क्या होगा, ये पाँच क्या होगा, तिरछा सीधा चला गया यहाँ, यानी प्रेजेंट का कितना होगा पाँच और शादी का चार। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। अब क्वेश्चन कह रहा है कि, कि जो ये दोनों का यानी कि आज का यानी प्रेजेंट का शादी के बीच का जो समय है वो बता रहा है कितना का, शादी के पूर्व, ठीक है, सात वर्ष पूर्व हुई थी, ठीक है, यानी कि आज है वर्तमान जो उम्र है उसका सात साल पहले इसका शादी हुआ था, यानी गैप कितना का बता रहा है, सात का, जबकि यहाँ रेशियो का गैप कितना कहा, एक का, यानी कि इसका कितना गुना, सात गुना। इसका शादी का बात किया जाए, ठीक है, तो कितना जगह ट्वेंटी एट वर्ष, ठीक है, यानी शादी कितना वर्ष हुआ था, अट्ठाईस साल में, और इसका बात किया आज का बात किया जाए तो कितना हो जाएगा, पैंतीस। अब क्या कह रहा है, अब तो हमें पता हो गया कि इसका जो वर्तमान आयु है, प्रेजेंट आयु है, वो किसका निकल गया, सीता का। अब कह रहा है उसका पुत्र का जो कह रहा है कि उसके एक बटा सात है, किसके एक बटा सात का, सीता के वर्तमान आयु का, यानी वर्तमान कितना है पैंतीस, एक बटा सात कितना जगह, सात बचा सात पचे पैंतीस, यानी कि पाँच वर्ष, ठीक है, यानी कि पाँच वर्ष, यानी उसके पुत्र के आयु कितना होगा, पाँच वर्ष का हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग आयु पर आधारित सभी प्रश्नों को लगभग कर चुके हैं। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लें, ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।